गुड इबिनिंग इस्टुएंट्स आज वो दिन है जिसका आप सब को बेसबरी से इंतजार था जी हाँ हम लोगों ने अब तक बहुत कुछ किया काविलेकाडमी के यूटूब चनल पे WB Tate 2022 की परिक्षा जो 11 December अभी बार को होने वाली है इसको लेके already 96 classes हम लोगों ने दी पूरी कोशिस की कि जहां तक हो सके theory portion और mock test और अलग-अलग MCQ के जरीए आपको इस level तक लाया जाए जहां पे आपकी understanding इतनी हो जाए किसी भी level पे question आजाए आपके exam में आप logically और constructively उस सवाल का जवाब दे पाए और यह सब होने के बाद जैसा कि मैंने कहा था एक December से यानि कल से आज से नहीं कल से previous year WB Tate की previous year की सारी paper करवा दी जाएगी पहली बात तो WB Tate की बहुत सारे exam तो होनी रखे हैं तीन से चार exam ही हो रखे हैं कोशिस करेंगे सारा दे दे कल से previous year की paper देने की बात थी लेकिन खुशकबरी यह है कि paper हम आज से ही दे रहे हैं है ना खुशकबरी की बात कि हम previous year WB Tate previous year paper 2014 child pedagogy live इस वक्त आप मेरे साथ live जुड़े हुए हैं और इसका session 1 में ले रहा हूँ पूछते हैं कि क्या होगा जुड़ जाए काभी लेकाडमी चैनल का नाम है YouTube चैनल का इसे आप लोग subscribe करें like करें share करें जब चैनल पे हैं ही तो इसको like कर दे share कर दे और जितना हो सके subscribe करें बेल notification प्रेस करें क्योंकि अब तो सिर्फ practice ही होगा क्योंकि अब theory पढ़ने का सम सब और आपके मित्र संबंदी जो भी इससे जुड़े हुए हैं सब को phone लगा दे message कर दे WhatsApp कर दे सब को एकत्रित करें बहुत ही शांदार session होने वाला है क्योंकि हूब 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 जो WB Tate की paper थी 24 की जो की public domain में already available है same to same वही paper authentic answer and explanation के साथ मैं लेकर आया हूँ ताकि आपक कोई भी दिक्कत ना हो और और एक बात सिर्फ इसे solve नहीं करना है मैं वैसा नहीं करता हूँ इस तरह से solve करना है कि ये 30 सवाल 300 सवालों के जवाब देने के बराबर हो जाए और ये सिप मैं कहता नहीं बलकि करके भी दिखाऊंगा आपको और आपको यकीन भी होगा ठीक है तो ये आज का सेशन है WB Tate, previous year paper, 2014, चाइल पेड़ोगी और मैं हूँ राजेस सर आप सब का स्वागत करता हूँ काभी लेकाडिमी के YouTube चैनल पे तो लाइब सेशन है जूड़ जाए आप सभी कोई आज के इस सेशन में ताकि 11 December को होने वाली परिशा के लिए पूरे जोश सेशन शुरू करेंगे हम लोग, लाइब है, चाइल पेड़ागोगी करने जा रहे है, WB Tate, previous year का हूँ बहू, 2014 का paper जो public domain में already available है, तो चलिए, शुरू करें, ठीक है, आज का पहला सवाल आप लोग के लिए और जल्दी जल्दी आप लोग जबाब देंगे, जल्दी जल् तो तयार हैं, और हाँ, इसे exam का ही paper समझें, और exam का ही paper है, तो बहुत सोच समझ के जवाब देना है, और जब session खतम हो जाए, तो इसके marks भी, आप मुझे bye bye, tata, take care, बोलने से पहले, कम से कम अपने marks वहाँ post कर दे, उसके बादा buy करें, ठीक है, और हाँ, और एक बात, सिर बहु बहु आया था, तीनो paper आपको आज ही मिलेंगे, एक के बाद, एक live खतम होगा, पांच मिट के gap के बाद, second होगा, उसके बाद, तीसरा होगा, ठीक है, चलिए, शुरू करते हैं, काफी समय हो गया, तो आपके सामने है, आज का पहला सवाल, देखिए, और आप लोग इसका जबाब करें, Child-Centered Education refers to, Teacher-Centered होता है, Child-Centered होता है, हम सब को क्या प्रेफर करता है, Child-Centered करते हैं, इसको लोग में, तो Child-Centered Education किसको प्रेफर करता है, Encourage the experience and learning of a child, Communicate the child what to do by the teacher, Encourage the child to adopt the prescribed notice, a teacher-centric class, चलिए, जबाब दे फटा-फट, मैं आपको मौका दे रहा हूँ, फटा-फट लेकिन जबाब करना है, ज्यदा समय नहीं मिलेगा, इतने आप trained हो गया है, I think आप लोग इस लेबल तक हम लोग पहुचा पाए हैं, जहाँ आप इस बात का ध्यान रखोंगा, क्योंकि previous year के paper है, जबाब करें, जबाब करें, तक मैं आपका जबाब भी देख लेता हूँ, यहाँ पे, ठीक है, तो child-centered जो education होता है, जो कि learner या बच्चों को ध्यान में रखके अपने school के curriculum को त्यार किया आता है, ताकि बच्चों पर ज्य child-centered हो, teacher-centered नहीं, ठीक है, इसका सही जबाब होगा, इससे क्या होता है, child-centered education refers to encourage the experience and learning of a child, यानि जो बच्चा होता है, उसके अनुभाव और उसके अधिगम, यानि कि सीखना जो होता है, उसको हम लोग encourage कर सके, उसको प्रेइद कर सके, उसको और जोश दे सके, ताकि उसकी पढ़ाई उसके हिसाब से हो सके, चीजों को समझ सके, तो ये हमारा सही जबाब है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, learning assessment is purposeful, आपका जो learning assessment है, यानि अधिगम मुल्यांकन, यानि कि बच्चा क्या सीखता है, ठीक है, वो पास होता है, फेल होता है, कितना अच्छ हो सकता है, यदी, it serves as a feedback for the students as well as the teachers, it is done only once at the end of the year, comparative evaluations are made to differentiate between the students' achievements, और it induces fear and stress among the students, हु बहु, 2014 के paper को मैंने लिया है, और हाँ, इससे आपको ये भी समझ में आएगा, आज समझ में आ जाएगा, कि exam में paper कैसे आए थे, हाला कि इस बाद syllabus चेंज किया गया है, काफी modification की गई है लेकिन इससे आपको अच्छा idea हो जाएगा, कि आपकी पढ़ाई की सोर जा रही थी, बताए इसका answer क्या होगा, जल्दी करें ठीक है, इसका सही जबाब है, learning assessment purposeful तब हो सकता है, if it serves as a feedback for the students, students, बच्चों को भी learning के बाद जो assessment होता है, उससे बच्चों को भी feedback मिले, कि किस कहां strong है, कहां weak है, कहां उनको और भैतर करनी की जरूरत है, कैसे कर सकते हैं, और साथ-साथ teacher को भी पता चले, कि उनके approach कितने successful है, और क्या उनको variety of learning, teaching approach को अपनाने की जरूरत है, अगर बच्चा उतना अच्छा नहीं कर रहा है, जितना अच्छा होना चाहिए था, हैगी नहीं, तो ये हमारा answer होगा, नीचे मैंने कुछ आपके लिए notes भी दे रखा है, चाहिए तो आप इसके screenshot ले ले, मैं side हो जाता हो, कि assessment is, assessment क्या है, is a systematic basis for making inferences about the learning and development of students, it is the process of defining, selecting, designing, collecting, analyzing, interpreting, and using information to increase students' learning, using information to increase what, students' learning and development, ठीक है, if formative assessment measures how a student is learning during a course of study, summative assessment is designed to measure how much a student has learned after the unit, मतलब, दो तरह के assessment हो गए, आपके knowledge के लिए मैंने यहाँ पर डाल दिया है, एक है formative, एक है summative, exam में इसके पर सवाल आ जाएंगे, formative assessment क्या होता है, formative assessment होता है, कि जब course of study चल रहा होता है, जब course of study चल रहा होता है, उस समय एक बच्चा कैसा सीखता है, कैसा learning करता है, वो हो गया formative, और summative assessment क्या होता है, जब वो चल रहा course, जब वो चल रहा unit या चल रहा course जो है, खतम हो जाता है, उसके ठीक बात, तब देखा जाता है, कि how much a student has learned, उस course के खतम हो जाने के बाद, वो कितना बहतर किया है, कितना कुछ सीखा है, कितना अच्छा और बहतर कर सकता है, या क्या खामिया है, ये पता चलता है, तो उससे हम लोग summative कहते है, formative during the course of a study, summative after the end of a course of a study, clear हो गया होगा, तो आगे बढ़ते हैं, और अगला सवाल लेत हैं, तीसरा सवाल, ये तो answer हो गया था, तीसरा, a collection of students work in an area, showing growth, self reflection and achievement is known as, कह रहा है, a collection of students work in an area, किसी भी विभाग में, एक बच्चे का जो काम होता है, ठीक है, उसका जो आपने एक idea ले रखा है, जिससे उसको growth दिखती है, self reflection दिखता है, उसकी achievement, success दिखती है, इससे हम लो क्या कहते हैं, इसे क्या हम लोग assessment कहते हैं, judgment कहते हैं, portfolio कहते हैं, cumulative record कहते हैं, ये आपको answer करना है, बहुत ही बढ़िया सवाल है, बहुत ही बढ़िया सवाल है, और answer करें, इससा क्या होगा? बहुत लोगों ने answer देना शुरू कर दिया है, देर है, सारे के सारे, जितनी जल्दी हो सके, आप लोग जुड जाएं, देखिए, previous share पर आप ही लोगों ने कहा था, हमने कहा था, एक December से देंगे, पर हम तो पहले ही लेके आगए, surprise था आप लोग के लिए, है ना, ताकि आ होगा, portfolio, याद रखेगा, किसी भी विभाग में बच्चों का जो काम होता है, जहां उसकी growth, self reflection, achievement की collection होती है, उसे उस बच्चे क्या कहते है, portfolio कहते है, portfolio क्या है, देखिए, मैंने आपके लिए एक note भी उना रखा है, आप इसका screenshot ले लीजिएगा, ठीक है, a portfolio is a systematic collection of student work, में अच्छा किया, English में, grammar में, maths में, हिंदी में, ब्याकरन में, क्या है, उसके systematic record है, that represent, ये portfolio क्या दिखाता है, student क्या करता है, क्या वो पाया आस तक, क्या उसके achievement है, over a specific period time, तीन महिने की पढ़ाई के बाद, जो test हुए, unit test हुए, term examination हुए, उसमें से कितना अच्छा क्या हा, in one or more area of the curriculum, curriculum के एक area, या कई सारे area में sports हो सकता है, studies हो सकता है, project work हो सकता है, lecture, demonstration, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, there are two main types of portfolios, ठीक है, portfolio दो तरह के होते हैं, portfolio जो होते हैं, एक होता है, show cost portfolio, एक होता है development portfolio, कहीं नहीं मिलेगा ऐसा notes, मैंने बना दिया है आपको, मैंने बना द दिया है, ताकि आपको ready-made, ये notes मिल जाए, आप इसके screenshot ले ले, show cost portfolio क्या है, show cost portfolio क्या है, students select and submit their best work, the show cost portfolio emphasizes the products of learning, by learning का क्या निकला, learning का क्या नतिजा निकला है, developmental portfolio क्या है, students select and submit pieces of work, that can show evidence of growth or change over time, जहाँ बच्चों ने समय के दवरान काफी अच्छा करा, बच्चों ने समय के दवरान जो है, काफी अच्छा करा, ठीक है, और change over time, the growth portfolio emphasizes the process of learning, यह निकला है, emphasizes the process of learning, ठीक है, तो यह बहुत ही important है, ठीक है, चलिए, अगला सवाल लेते है, अगला सवाल है यह, करिये, क्लास लंबी होने वाली है, तो थो चाए ले रहा हूँ मैं, आप लोगो भी ले लीजिए, सवाल है, यहाँ पर आपको educational characteristics दिया हुआ है, और इसको measure करने के device दिये हुए है, और आपको इन्हें बताना है, कौन सा सही match होगा इसमें, ठीक है, तीनों में से कोई एक ही है, जो सही match हुआ है, तो वो बताए आप कौन सा होगा, answer करें, बहुत लोगों ने तो पता है, कैसे उन लोगों ने किया होगा, ठीक है, इसका सही जवाब किया है, learning assessment, यह education की एक characteristics है, और यह है उसका measuring device, learning को assess किया जाता है, learning assessment is the correct answer, ठीक है, चलिए, अगला सवाल देखते हैं, अच्छा आगला सवाल दखाए, sufficient number of questions are set on the same concept in a test, किसी एक test में, एक ही concept पे, कोई concept है, एक ही concept पे, धेर सारे सवाल दिये गये हैं, इस test को क्या बोलते हैं, बताए, option आपके पास है, option पढ़े, बहुत बढ़ियां, जल्दी से अब लाइब हो जाईए, फटा फट, बताए, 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 तो आप लोगों ने सही answer दिया है, जब एक ही concept पे, question paper में, बहुत सारे सवाल दिये जाता है, तो इस तरह के test क्या बोला जाता है, achievement test बोला जाता है, क्या बोला जाता है, achievement test, देखे, मैंने क्या किया है, आपके knowledge के लिए, और बहुत सारे question आपको solve करने होंगे, तो मैंने एक chart बना दिया है, achievement test जो है, दो तरह के होता है, एक होता है, standardized test और एक होता है teacher made test, एक होता है standardized test और एक होता है teacher made test, teacher made test को three भावगे बाटा जाता है, यह written हो सकता है, oral हो सकता है, practical हो सकता है, यह बहुत important है यहां जो मैंने आपको चार्ड शो किया है कि जो achievement test के तरह के होते हैं यह बहुत ही important है सवाल पूछ लिया जाता है कि objective type question जो है किस में आता है standard में यह आपका teacher made test में तो आपको जवाब देना पड़ेगा teacher made test का एक हिस्सा है ठीक है और यहां पर और भी तो इस to measure the knowledge and skills students learned in school or to determine the academic progress they have made over a period कि भया achievement test इसलिट नाम ही है achievement कितना achieve कियो भाई जितना समय कितना महीना जितना साल पड़े हो उसमें क्या achieve किये हो यह measure करने के लिए क्या knowledge क्या school skill एक student ने achieve किया है यह देखने के लिए कि over a period of time बच्चे का academic record कैसा है academic track कैसा है है ना a sufficient number of questions दिये जाते हैं set on the same concept in a test this test should be adjusted for each subject level यह हो गया achievement test का अब आते हैं आपे prognosis test जो कि यहां दिया हुआ है क्या है यह जान लिजे exam में सवाल आ सकता है आपका है ना a test which is designed to predict prognosis test is designed to predict how well one is likely to do in a language course कि कोई कि वेक्ति language के course में कितना अच्छा कर सकता है किसमें language course में diagnostic test क्या है diagnostic test in education is used to determine the extent of a student's knowledge की एक छात्र का ज्यान कहां तक है and to identify any potential learning gaps और क्या कोई अधिगम के समय पढ़ने के समय क्या कोई gap हो रखा है ठीक है तो यह बहुत ही important है यह हुआ और तीसरा हुआ आपका देख लिजिए criterion reference type in elementary and secondary education criterion reference test are used कहां पे elementary में और secondary में सवाल आ जाएगा लेकिन यह test होता है क्यों to evaluate whether students have learned a specific body of knowledge और required specific skills should कि कोई knowledge उनको मिला है specific setup किसी भी चीज़ के बारे में माल लिजए कि आप पाइथागरस theorem पढ़ा रहे हैं तो वो concept clear हुआ की नहीं हुआ आप पहाड़ा पढ़ा रहे हैं तो पहाड़े concept clear हुआ की नहीं हुआ या कोई specific skills तो सीखा है की नहीं सीखा है ठीक है तो यह था आपका next question देख लिजे screenshot ले लिजे मैं हट जाता हूं यहां से ताकि कोई दिक्कत ना हो आपको ठीक है यह ली जागला सवाल questionnaire refers to questionnaire किसे कहते हैं option देख लिजे चारो option है आपके पास a device for securing answers to questions by using a form which the respondent feels in himself a device for collecting questions from many individuals a device for collecting response from classwork a device for developing various questions बताईए questionnaire ठीक है questionnaire क्या होता है हम जैसे कि मैं जो service अभी अभी एज़र as a development officer I am working for central government यह पीस यू तो वहां पर क्या होता है जब हम लोगी conference होती है तो conference के शुरूआत में जब एक दो session हो जाते हैं तो हम लोग को 5-6 page का एक questionnaire दिया जाता है जहां पर हम लोग कुछ questions पूछे जाता है जिनका जबाब हमको yes no या numbers हमको देने पड़ते हैं जीरो जीरो से लेके 10 तर और जब session खतम होता है फिर से सेम चीज हमको सेम questionnaire दुबारा दिया आता है fresh फिर हमारा response लिया आता है यह देखने के लिए कि जब दूसरे session में उन्होंने मैंने क्या ranking दिया और जब session खतम हुआ तो उस समय मैंने क्या ranking दिया और दोनों में क्या अच्छा और क्या बुरा है चिस्ति की वह feedback मिल सके सामने वाले को ठीक है तो questionnaire क्या होगा answer होगा एक device for securing answers to questions by using a form which the responses feels in himself जो मैंने कहा कि हमें भरना पड़ता है yes no या हमें one two ten हमको marking करनी पड़ती है ठीक है ना तो यह क्या होता है questionnaire a list of questions बहुत सारे सवाल होते हैं that are answered by many people बहुत सारे लोग मिलके जवाब देते हैं ठीक है मुझे जो question मिला बाकी जो 50 लोग हॉलने बैठे है उन्हें भी question मिला a questionnaire is used to collect information about a particular subject किसी भी particular subject की उपर या conference है तो वहां जो भी workshop हो रहा है उसकी उपर questionnaire दे दिया गया कि आपको ये question है कितना अच्छा लगा या क्या improvement करने की जरूरत है ठीक है feedback लेना चलिए आगे है which one of the following skills should be stressed more for mentally underdeveloped children जो मानसिक रूप से पूरी तरह से बिक्सित बच्चे नहीं है ठीक है उनके लिए आखिर वो कौन सी skill है जिसके उपर ज्यादा जोड़ देने की जरूरत है ऐसे बच्चों के लिए जो बच्चे mentally underdeveloped होते है किस skill को ज्यादा भेतर करने की जरूरत है life skill, adaptation skill, communication skill, numerical skill सोच समझ के बताईएगा इसका answer बता है बाई देखो क्लास बहुत लंबी होने वाली इसे चाय की बहुत जरूरत है आप लोग भी ले लें क्लास लंबी होगी लेकिन आपको बहुत को सीखने को मिलेगा आज तो आपने आज तक क्या पढ़ा अउस पढ़ाई का नतीजा कैसा है सही answer क्या है communication skill देखो बात को समझो communication skill लेनी की जो संगवाद करने की जो प्रक्रिया है बातचीत अपने भावनाओं को ब्यक्त करने की और लेने की एक mentally underdeveloped बच्चा जो होता है ना या कोई यंग्स्टर जो होता है will get increasingly anxious बहुत ज़्यादा वो उत्सुक हो जाता है जब वो किसी के साथ communicate कर रहा होता है क्योंकि वो मानसी ग्रूप से अपंग बोल सकते हैं डिजबल दिभ्यांग बोल सकते हैं जब वर्बल कमिनिकेशन स्कील उनका जब वर्बल कमिनिकेशन स्कीले जो बात करते हैं वो और ली गुछ बोल के वो बहुत ही वीक होता है जहां पर एशे बच्यों को समझना अंकी भाशा को समझना उनकी भावनाओं को समझना कि वो क्या ऐक्स्प्रेस क्या करना चाहती है बहुत चैलेंजिंग हो जाता है तो by providing them speech therapy, अगर हम उन्हें speech therapy दे, speech therapy देंगे तभी तो communication skill उनका बढ़ेगा, we can strengthen their communication skills, इसलिए उनको speech therapy, बोलनी की technique, lip reading, या कैसे चीजों को प्रणाउंस करे, कैसे चीजों को ठीक से अपनी, या अगर हम ठीक से बोलनी पाते तो कई तरह तरीके हैं जिससे हम अपनी भावना को दूसरों को समझा सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए communication skill वे बहुत ध्यान देनी की जरूवत है, अगर हम ऐसे बच्चों की बात करते हैं, जो mentally underdeveloped children है, ठीक है, अगला सवाल, A child knows 4 plus 2 is 6, but not 4 is equal to 6 minus 2, the child may be in the stage, जीन पियाजे अपने पढ़ा, जीन पियाजे के चार्चर अपने पढ़े, तो एक बच्चे को पता है कि 4 plus 2, 6 होता है, लेकिन जब इसको reverse किया जाता है, 4 is equal to 6 minus 2, ये बच्चे को नहीं पता होता है, इसका मतलब बच्चा किस stage में है, सेंसी, pre-op, concrete, formal, किस stage में है, बताईए, ये तो सारे answer देंगे, है न, बताए इसका answer क्या होगा, बहुत बढ़ियां सवाल है, बहुत बढ़ियां सवाल है, ठीक है, देख लो आपका answer, वाह, अच्छा पढ़ाई किया है आप लोग ने, सही answer दे रहे हैं आप लोग तो, very good, very good, ठीक है, बहुत बढ़ियां, सही answer क्या है, बच्चा किस stage में होता है, pre-operation, जहां पे वो reversibility, जो है, opposite तरीके से वो नहीं सोच पाता, ये मैंने पहले भी, जीन पिया जे, मैंने रतन सर का भी classes है, हिंदी इंग्लिस में, मेरी भी जीन पिया जे पे इंग्लिसी इक्लासे स है, तो वहां आप देख लें, सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है, और बहुत बढ़ियां से pictorial तरीके समझाया गया है, आगे, according to the social constructivist theory of Leigh Vygotsky, जो अपने पढ़ा है, which of the following methods is appropriate for assessing students, बच्चों का, छात्रों का अगर हमें मुल्यांकन करना है, अगर हमें छात्रों का मुल्य मुल्यांकन करना है, तो Leigh Vygotsky की social constructivist theory के हिसाब से, इन चारों में से कौन सा method appropriate है, उचित है, यह आपको बताना है, पहला क्या दिया है, standardized test, fact-based recall system, questions, objective multiple choice type questions, collaborative projects, ध्यान से पढ़िएगा सवाल को, बच्चों का मुल्यांकन करना है, Leigh Vygotsky class, रतन सर ने बहुत अच्छे से, बहुत यूनीक तरीके से ली थी, ठीक है, लेकिन मैं यह देखता हूँ कि आप लोग वो classes बहुत ही कम देखते हैं, का नहीं ऐसा नहीं है, रतन सर की classes बहुत ही अनुभवी classes है, बहुत 15 सालों का उनका अनुभव है, जरूर देख मुझे तो मगेरा कलासे, बहुत अच्हा लगता है, मैं हम पाती इंज्वये करता हूँ, क्या बोलते हैं, मुझे बड़ाम फोो किया करते हैं, यहां हम की कोई बाते नहीं करते, कोई time तो, बस पॉइंट वंबाते करता हैं, सही answer क्या होगा collaborative, obl-ился क्या से बना है, collaborative project ने की and वाइगोस की थेओरी एंपसाइजेजेट शोशल समाज में एक दोसल मिलना जुलना ग्रूप टीम वक करना कें फैसिलिटेट लर्नर्स जब आप ग्रूप टीम वर्क में काम करते हैं तो बچों की जो मोग्रेस होती है काफी बहतर होती है और उनकी który and Problem Solving ability बढ़ जाती है क्योंकि तरब आप ग्रूप के साथ काम करते हैं जहांने शाल्प को शुथ यहां दे पार या समझ पाते है और क्या से होती है scaffolding होता है वहाँ पे है ना तो collaborative projects है क्या are best for assessing students यह best method है बच्चों को assess करने के लिए the zone of proximal development जो पड़ा आपने ZPD है ना यह जो hypothesis of love Vegas की serves as the foundation for collaborative learning जहां पे collaborative learning का जो foundation है जो नीव है वो कहां से रखी गई थी zone of proximal development ठीक है आगे देखते हैं in the case of learning law of readiness आपको पता होगा यह तो मैंने भी बताया था law of readiness पढ़ने की आतूरता अगर हम simple भाशा में कहें corresponds to यह किसे corresponds करता है schema motivation stimulus response बताए इसका जबाब क्या होगा जल्दी करें इसका answer बताए क्या होगा है सही जबाब होगा motivation जी हां देखिए law of readiness क्या होता है अगर कोई बच्चा पढ़ना ही नहीं चाहता है कैसे पढ़ाईएगा आप उसको एक बच्चा पढ़ना चाहता है मैंने उसके अंदर law of readiness है ठीक है लेकिन वो सुनना नहीं चाहता करना नहीं चाहता तो भी पढ़ाई नहीं होगी एक बच्चे के अंदर law of readiness नहीं है आप पढ़ना चाहते है तो भी पढ़ाई नहीं होगी यानि उसको motivation की बहुत जरूवत है अलो विच्टेश देट लर्निंग इस डिपेंड अपन दर लर्नर्स रेडिनेस टू एक्ट लिए लर्निंग जो है वो डिपेंड करता है लर्नर के रेडिनेस पे ठीक है अब आप जो है मेरे लाइब में आना नहीं चाहते है तो मैं कैसे लेकि आओंग आपको आपके अधिवर्ड मिलता है अपरेशेशन मिलता है अना कैसन कांट वाटेवर इडिव एथली दॉसकी रेडिनेस रहेगी और करना भी चाहेगा देन वान वो इस पुरली मोटीबेटल यानि एक एथलीट हाइली नॉटीबेटल है एक अथलीट पूरली मेटिवेटल है कौन सबस अच्छा receptive होगा जो highly motivated है है कि ने तो इसलिए law of readiness जो है वो correspond करता है किसको motivation को it is very important a student modifies an essay in the book and then memorizes it this is a process of एक बच्चा क्या करता है अपने किताब में जो essay है ना उसको modify करता है मत्तब चेंज करता है तो करने के लिए उसका अपना knowledge तो होना चाहिए कि हमको यह अगर मैं यह line के जगा मैं इसे लिख सकता हूं इसे मैं इस तरीके से लिख सकता हूं ठीक है और उसके बाद उसके क्या करता है याद कर लेता है इस process को क्या बोलते हैं पढ़ा होगा अपने adoption, organization, assimilation, accommodation, बताए, करें इन से फटा फट इसका, बिल्गुल सही, ये क्या है आपका, assimilation, यानि आत्मसाथ कर लेना, internalize कर लेना अपने अंदर, through assimilation, we take in new information, modification क्या होता है, new information को उसके अंदर include करना, और experiences and incorporate them into our existing idea, क्या किया, अपने essay में, जो essay है, उसके क्या क्या, modify किया, नया information put किया, और उसके क्या कर लिया, आत्मसाथ कर लिया, memorize कर लिया, तो ये assimilation का process है, चीजों को समझना पड़ेगा, दिक्कत कुछ नहीं है एक्जाम में, 30 में 30 मिलेंगे, guarantee है इस बात की, काभी लेकाडमी की, a teacher always helps the students, so that they can relate the knowledge acquired in one subject, with another subject, it helps them, एक teacher, ना, सिख्छक, हमेशा आपने बच्चों को मदद करता है, कि उन्होंने, किसी भी subject में, है ना, पहले जो उसको knowledge मिला है, उसको नए subject के साथ, another subject के साथ, उसको relate कर पाए, यहनि जो prior knowledge है, जो previous knowledge है, ठीक है, उसको current subject या topic पे, अगर उसका relation है, तो एक teacher इसमें उसकी मदद करता है, कैसे previous knowledge को यहाँ पे हम लोग apply करेंगे, अगर आपने addition, subtraction, multiplication, division सीख लिया है, तो इस previous knowledge को simplification के process में कैसे apply करेंगे, बाटमाश के नियम के अरशाथ, यह teacher से मदद करता है, तो भया कहता है कि it helps in, क्या में help करता है, अगर यह help करता है, तो इसका जो भी answer होगा, positive होगा, यह तो अच्छी चीज़ क्या में help करती है, किसी positive बात में help करती होगी, जो positive होगा वही करेंगे, individual difference, learner's independence, distribution of reinforcer, correlate and transfer of knowledge, बताएं इसका answer क्या होगा, करें, अभी ठंडी तो कम पढ़ रही है, पर धीर ठंडा बढ़ने वाला है बहुत ज़्यादा, और हमारे यहां तो ठंड बहुत ज़्यादा पढ़ती है, क्योंकि चारो और से, हम लोग टी काटिन से घिरे हुए, चारो और चाय बगान, चाय बगान, नदी, सामने भुटान, पहाड, है ना, क्या सुन्दर नजारा होता है, असावेरे जो हवा भेती है, वाह, अरुस्व में करना होता है, योगा और मज़ा आ जाता है, ओम की ध्वनी के साथ, तो इसका answer होगा, कि it helps in, आप को रिलेट कर पाते हैं, पुराने previous knowledge को नए subject के साथ कैसे रिलेट करते हैं, teacher आपको ये correlation सिखाता है, ठीक है, और knowledge को transfer करना भी सिखाता है, कि addition, subtraction, division, multiplication के knowledge हो कैसे, simplification आप बाड़वर्स में apply करें, आगे, in teaching process, students performance is, teaching के process, जब सिक्षन की प्रक्रिया होती है, इसने बच्चों का जो performance हो variable है, intervening variable है, control variable है, बहुत ही तेना ओड़ा सा सवाल है, कुछ नहीं है, चीजों को समझेंगे तो चीजे बहुत अच्छे से clear हो जाएगे, करें इसका answer, इसका सही answer होगा, dependent variable, क्या होगा इसका answer, dependent variable, देखिए, independent variable जो होता है, यह क्या होता है, क्या होता है, किसी जिसका कारण, और dependent variable क्या होता है, यह किसी क्या होता है, effect होता है, आपको एक simple से example देते हैं, समझ यह चीजे क्या है, इसलिए example दिया गया है, let's take the example of test score test में जो आप score करते हैं you want to see the effect of studying or sleeping on a test test हो रहा था पढ़ने का और सोने का क्या नतीजा हुआ इस example में test score is the dependent variable इसमें जो test score है ठीक है dependent variable है studying or sleeping is the independent variable because these factors impact how much a student scores on the test एक जो टेस्ट का score है जो टेस्ट का score है वो तो effect हुआ ना कितना लाए आप तो तो effect हुआ कारण क्या था अगर आपने पढ़ा है तो आपका score high है अगर आप सोए है तो आप रोए है क्योंकि यह दोनों जो है decide करता है कि आपका test में score कितना होगा तो यह जो यह क्या है cause है यह कारण होते है कि test में आपका score कितना आता है इसे कहता है independent variable ठीक है और test में कितना आया वो उसका effect हो गिया इसलिए मैंने इस picture के माध्यम सबको समझाया कि independent variable cause है और dependent variable क्या है effect है पता ही कितने मज़दार चीज है मुझे लगता कि एक बार में clear होगी आपको इतने टेरे टेरे यह वर्ड है जल्दी किसी बच्चों को समझ में ही नहीं आता है और किसे समझ में नहीं आएगा काविल एकाडबी के student है आपकाविल मनना है सबको दो दए कैलको अधर कि इसल्टाब मल्टिप्लिकरशन इसली चैल्कुलेटर में अब गुना भाग करें तो बहुत असानी से मैं लिल जाता है और है लुद टीच चिल्डरें टू केल्कुलेट मेनुवली तो हम बच्चों को को खुद से करने के लिए क्यों बोलते हैं उन् त्रेडिशन और मोहबत्य की फिल्म थोड़े ना हमिता बचना गुरुकुल परंपरा प्रतिष्ठा और एक क्या था पता नहीं तीन इस्तंब बताएं क्यों कहते हैं बच्चों को कि भाई आप मेंटली यह सब कलकुलेशन करें यह हम बच्चों से क्यूं करवाते हैं कुछ तो कारण होगा अब मैंने पहले कहा जो भी सवालों का जबाब दे खुद को सिक्षक समझ के जबाब दे तो जबाब अच्छे से जाएगा आगो जो चलिए बताए शका अन्सर और रोख को देखो बच्चा दिमाग में सोच भी रहा है तो सबना दिमाकत दही हो जाएगा नहीं सोचों के तो क्या होता है इससे ठिंकिंग और रिसनींग रिजनेंग मैंने क्या नोगर देना अभ्य लाजिक बहुंहोगा चोहत्तर इंटू बारा क्यों होगा क्या होगा जो भी होगा क्यों हुआ है ना 50 इंटू 13 का दिवाइड कितना हो जाएगा तो यह thinking ability बढ़ती है reasoning ability बढ़ती है बच्चा जो है कारम बता पड़ता है critical thinking कर पाता है है ना इसको दिमाग तेज हो पाता है सर 5E का जो मॉडल है करवा दीजिये देखिए मैंने करवा दिया है कोईशन में करवा दिया है ठीक है देख लिजिए तो 5E के मॉडल में serially क्या यहां तो दिया है evaluation exploration elaboration explanation engagement correct sequence क्या होगा यह पूछा है आप से बताएं पूछ लेगा ना exam में कि 5E के मोडल में तिन नंबर पर कौन आता है दो नंबर पर कौन आता है पांच नंबर पर कौन आता है पहले अस्थान पर कौन आता है भाई कि अरे question में ही सारी theory हो जाएगी अलग से क्यों पढ़ने की जरूवत है कि बताए कि देखिए चीजों को समझने की जरूवत है 5E मोडल मैंने पढ़ाया नहीं है यहीं पढ़ लीजिए अभी क्लियर हो जाएगा ठीक है सबसे पहले क्या आता है पांच नंबर यानि कि सबसे पहले बच्चों को एंगेज करें सबसे पहले क्या करें बच्चों को एंगेज करें अगर आपको वेजिटेबल के बारे में पढ़ाना है ठीक है कि क्या है नहीं है कैसे है क्या खाने से क्या होता है कितने कितने कलर्स के होते है तो पहले क्लास में वेजिटेबल के जो सैंपल्स होते हैं या जो मॉडल्स होत से एक्सप्लोर करने दे खुद से उन्हें देखने दे है ना वह रंगों के हिसाब से चाटे साइस के चाटे लंबा चोटा के चापे पतला मोटा के चाटे है ना घर में जो खाते हैं वह अलग कर ले तो बच्चा क्या होता ने एक्सप्लोर करना स्टार्ट कर देता है खुद पसर यह जो है, गाजर है, यह यह है, इसमें यह मिलता है, है ना, तरह से, उसके बाद क्या है, उसके तीन नंबर है, तीन नंबर क्या है, elaboration ना चीजों को और elaborate कर पाते हैं अपने thinking दे पाते हैं reasoning दे पाते हैं सोच पाते हैं तर्क दे पाते हैं ठीक है और last में क्या है evaluation evaluation का मतलब है सीधी सीधी बाद जज करना यह नहीं कि pass हुए की fail हुए कितना अच्छा कितना बुरा की है कितना success कितना failure भाइले तो कुछ होता ही नहीं है success होता है यह success नहीं होता है ठीक है तो यह होता है 5E जहां पर होता है सबसे पहले क्या होता है engage उसके पहले क्या होता है explore उसके बद क्या होता है explain करो भया और जदा elaborate करो हम बताएंगे तुमको कि तुम्हारा evaluation क्या हुआ पास हुए कि फेल हुए यह चीज़े हैं इसकूल में तक सब करते हैं साथ the teaching of geography and history of मुर्शिदाबाद may be meaningful quick and interesting if conducted together by an approach of आकिर किस approach से मुर्शिदाबाद की geography और history दोनों पढ़ाई जाए जिससे वो meaningful भी हो जल्दी भी हो जाए और काफी मनरंजन भी हो जाए बताएंगे क्या होगा इस सवाल का जवाब जवाब करें इसका सही जवाब होगा correlation क्या होता है मुर्शिदाबाद की अगर geography और history आप पढ़ा रहे हैं तो आप नहीं जानते हैं किसी जगह की भोगोले की स्थिति वहां के इतिहास को कैसे प्रभावित करती है या वहां का इतिहास वहा रहने वाले लोगों ने जो प्राचीन समय से जो राजा महराजा आये थे कैसे वहां के इतिहास को बदला कैसे वहां के जोड़ पाते हैं आगे इनमें से कौन ऐसा करेक्टरिस्टिक से गुन इनका जो नहीं है जो इस बात से जुड़ा हुआ नहीं है बताए एजुकेशनल रिलेवेंट यह अगर नहीं है यह तो अच्छी चीज़े हैं ना को करीक्टर एक्टिविटी स्कूलों में करना अच्छी बाते हैं तो इनमें से कौन जुड़ा हुआ नहीं है तो कौन सी बात जुड़ी भी नहीं होगी जो बुरी होगी क्या होगी जो नेगेटिव कुछ बता रहा होगा बताए इसका अंसर मैंने बता दिया क्या होगा चले बताए इसका अंसर क्या होगा पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो जोएन कर लो बहुत लोग अभी तक जो है अभी भी है अभाई गूड इवनिंग गूड इवनिंग हेलो सबको नमस्ते है भाईया सस्रियाकाल है सलाम है आज आए सब कोई जुड़ आए फड़ाफट आज तीन क्लासेस होंगी तीनों प्रिवेसरी क्लासेस होंगी आपको अच्छा खासा आइडिया हो जाएगा जो इस स्टेट के है वो भी जो पहली बार दे रहे है जो बाहर के स्टेट से आने वाले हैं उनके लिए भी क्लियर हो से होगा non optimization किसी के साथ स्टेट इहाए नहीं करेंगा जाएगा बाचों से बातीं करेंगे यह बात है से अब डेवलमेंट क्रीशर ने कास के अलग-अलग चलन होते हैं development के अलग-अलग schedule होते हैं यह एक teacher के लिए जरूरी है क्यों जरूरी है आप बताइए development के stage अगा teacher के लिए जरूरी है यानि कि अच्छी चीज है तो इसका जो भी answer होगा वो positive होगा ना बोलो तो जो जो positive होगा वो आपका answer हो जाएगा क्या क चाइल बच्चा बच्चा कैसा किन समस्या का सामना कर रहा है उसको जानना समझना establish and effective communication with the child बच्चों के साथ प्रभावी संगवाद करना है ना और एक comfortable environment पैदा करना teaching and learning दोनों के लिए मुझे बोलने के सरुवत है कौन answer होगा देही दी होगा answer ठीक है क्या होगा सारे के सारे 1 2 & 3 अगला सवाल the cephalocodal principle of development explains how development proceeds from cephalocodal principle क्या होता है differentiated to integrated function head to toe rural to urban general to specific function ठीक है picture तो मैंने देही दिया है सब तो picture देख रहे होंगे बववा का picture है देखो यहां दो बववे हैं यहां तीसरा बववा है cephalocodal क्या होता है cephalocodal होता है एक process है cephalocodal direction from यह सर से नीचे की और head से toe की और जो development होता है बच्चे का जो क्रामिक विकास हम study करते हैं इसका मतलब है that improvement in structure and function comes first in the head सबसे पहले दिमागी region में इसका विकास होता है then in the trunk यहां पे होता है धड़ पे और उसके बाद यह कहां जाता है leg rhythm है पहले यहां से start होता है trunk पे आता है फिर नीचे की और जाता है ठीक है और वहीं पे इसका answer क्या होगा head to toe और जहां बात करते हैं proximal distal की जो बात करते हैं जो एक एक सेफालो डिक्शन एक proximal distal तो यहां पे हमनों क्या करते हैं उल्टा करते हैं है ना head to toe हो गिया सेफालो कोडल और proximal distal हो गिया जहां मीड से यहां मीड पोजिशन से हैं बाकी जगा पे हमनों मूब करते हैं ठीक है दोनों exam में आएंगे according to Chomsky an innate capacity to acquire language is the result of our uniquely hematological inheritance which is called Chomsky के अनुसार एक अंदर के capacity है to acquire language भाषा को प्राप्त करना भाषा सीखना और यह किसका पहिना होता है uniquely human biological हमारी जो जैबिक संग्रचना हमारी जन्म हम तो रोबोट नहीं है ना हमरे अंदा हार्ड मास नस cells tissues से हम बने हुए है biological हम पैदा हुए हमारे माता पिता नहीं हमें पैदा किया है तो उनका gene DNA ने हमें biological हमें मिला है we are the biological products है ना तो इसके कारण चुकि हमारा inheritance बहुत ही biological हम भाषा को तुरल प्राप कर लेते हैं इसे क्या कहते हैं चॉम्स की बताए नीचे explanation में ना आ जाए यह कुछ और है सभी तो लेडी एलेडी है कौन सा होगा language adaptation degree language acquisition device language acceptance desire language acquired domain ठीक है इसे कहते है language acquisition divide यानि की LAD यह क्या है system है principle the children are born with that helps them learn language पैदाई होते हैं जो उसे मदद करता है भाषा को सीखने में देखते हैं बच्चा जैसे की 6 महिना 7 महिने का होता है babbling मगरा करना शुरू कर देता है ठीक है babbling giggling करता है accounts for order in which children learn structure and the mistakes they make as they learn भाषा सीखता है गलतिया करता है फिर सीखता है गलतिया करता है फिर सीखता है ठीक है आगे which one of the following is the best suited for the emotional development of children इन में से कौन सी है जो एक बच्चे की भावनात्मत विकास के लिए सबसे suitable है बताए बच्चों को emotionally develop करना है अंदर से feeling effective domain की बात कर रहा है feeling तो भाई जो feeling होता है appreciation होता है praise होता है प्रसंसा प्रेम पुरसकार भावना जस्बात effective domain है cognitive क्या होता है सोचना blooms जो पढ़ाएंगे हम आगे और एक होता psychomotor हाथ पहुँ चलाना ठीक है democratic classroom environment no involvement teachers as it is the task of the parents controlled classroom environment authoritarian classroom environment बाप ले एंसर क्या होगा एंसर होगा आपका democratic classroom environment democratic बने लोग तांतरिक जहां बच्चों से भी पूछा जाता है कि आपको क्या अच्छा लगता है क्या बुरा लगता है क्या सही क्या गलत है है क्या पसंद क्या ना पसंद है a democratic classroom engages students in living democratically by promoting values such as inclusion voice representation भी लीजिए participate भी कराईए inclusion मैंने children with special needs भी वहाँ पड़ सकते हैं उनकी भी आवाज सुनी जाए उनका भी representation लिया आ जाए participation करवाया जाए inclusion of children special needs special needs भी स्वेशन भाले होते हैं जिसे वह ड़ोगे से न कहते हैं SWCN क्या कह रहा हूं मैं CWSN सॉरी children with special needs करशन कर रहे ना ठीक है तो in inclusion of children with special needs क्या है देखें और इसका आंसर बता इसके बारे में तो कितनी बार हम लोगों ने चर्चा भी करी है गुड इबनिंग है काफी लेट हो रहे हैं आप लोग इसका एंसर क्या होगा इसका एंसर होगा requires a change in attitude content and approach of teaching जब भी आप inclusion of children की बात करते हैं जो special needs बाले बच्चे है जो रडी होता है कि टीचर अपने जो attitude है उनको बदले content को बदले जो पढ़ाना चाहते हैं जो उनको सूट करें और आपको एप्रोच है वो काफी डाइवर्स होना चाहिए ताकि बच्चे जो स्पेशलिट वाले बच्चे है comfortable feel कर से के सीख पाई समझ पाई है विट रेफरेंस टुदा गिफ्टेट लर्नर्स celebration का मतलब क्या है यहां तक गिफ्टेड बच्चों का सवाल है Singing weрост को है और कोई Moscow यौ手 अखल को कोई मीलगयाелी में मुझे याद आता है मैं ऐट करने कुन में पुझेल के साथ रिख साथ है कि मम उन्ह cognitive development हो जाता है इतना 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 development होता है कि जीनियस हो जाता है और सीधे class 5 या 6 से वहां का principle जो है उसे class 10th या 12th क्या है या 10th ही है 10 पे promote कर देता है ठीक है तो यह एक ही बार बच्चों को उनके performance के हिसाब से promote कर देना higher grade पे acceleration कहलाता है ठीक है सही answer होगा promoting them to the next higher grade earlier than normal learners आगे है which of these does not imply practical intelligence in the triarchic theory Sternberg याद होगा Sternberg की जो triarchic theory है तो इन में से कौन है जो imply नहीं करती practical intelligence बताईए यहाँ आपको दिया हुआ है analytic है practical है creative है analytic मतलब mental steps और components used to solve problem जहाँ दिमाग का इस्तमाल करते है practical intelligence ability to read and adapt to the context of everyday ठीक है दिन परती दिन में जो भी सवालों के जबाब होते हैं आप दे पाते हैं creative क्या होता है use of experiences in ways and faster insight जहाँ आप जीवन के अनुभाव का इस्तमाल करते हैं problem को solve करने के लिए बताए एंसा करें को एंसर होगा thinking practically about oneself only यह imply नहीं करता practical intelligence देखिए practical intelligence क्या है सिंपल भासा में street smart you find solution that work in your everyday life by applying knowledge based on your experience आपके पास जो अनुभाव है कहीं भी गए सब्जी तो कान पे गए ठेले पे गए कुछ marketing करने गए शॉपिंग करने गए अपने अनुभाव से सब कुछ मोल भाव हिसाग मिताब सब कुछ कर लेते हैं ठीक है componential it focuses on academic problems and comprehension school में चीज़े कैसे सीखते हैं कैसे समझते हैं it is also known as analytical intelligence तो componential intelligence को analytical intelligence भी कहते है experiential नाम ही है experience it is imaginative and innovative problem solving it is also known as creative intelligence तो यह एक्जामें पूछेगा experiential को creative भी कहते है componential को हम लोग क्या कहते है analytical भी कहते है practical street smart तो सवाल आ जाएगा कि street smart कौन सा intelligence का example है तो आप कहेंगे practical intelligence आगे देखें some statement about children यहां दिये हुए बच्चों के बारे में कुछ लिखा हुआ है बताना है कौन सी बाते सही है अगर सही है सही है तो positive बाते ही सही होंगी बताए मैं तो बता ही दिया answer आप लोगो सही जबाब होगा दो नंबर तीन नंबर और चार नंबर children are passive recipient ठेट भासा है बोले तो बच्चे ना कुछ सीखते हैं ना समझते हैं active नहीं तो passive रहते हैं कह रहा है कौन बोलता है children are problem solver हाँ children are interested in scientific investigation हाँ क्यों है भाई इतनी जिग्यासा होती है कि जमीन खोद देते हैं वो लोग तो children are active explorers of the environment भास सही है छोड़ दीजिए उनको जंगल में आसपास है गार्डेन में पुरा गार्डेन नहीं खोद दिये तो मुझे बताईएगा इतने बड़े explorer होते हैं क्यों कहां कैसे है की नहीं cockroach is not bird तिल्चट्टा पक्षी नहीं है यह कहके आपने lesson शुरू किया है कौन सा lesson बर्ड के उपर उपने पढ़ाना शुरू किया कि cockroach बर्ड नहीं है यह कहकर class शुरू किया है जिस class में आप पक्षियों के बारें पढ़ाना चाहते हैं cockroach के भी wings होते हैं पक्षियों के भी wings होते हैं cockroach भी कुछ उड़ पाता है पक्षी ज़्यादा उड़ पाते हैं दोनों के ही wings होते हैं पर दोनों का anatomical structure है जो उनका born and brought up है वो बिलकुल अलग है यह अलग बात है पर पंक तो दोनों में है इस तरह के negative example से class शुरू करने की बात को किसने गलट ठहराया है तो ठहराया है Brunner भाई सहाब ने ठीक है परसों मिले थे हमसे तो Brunner भाई सहाब ने गलट ठहराया है क्योंकि the wings of bird and cockroach जो है are analogs मैं लगबग similar होते हैं क्योंकि दोनों में पंक है भाई पंक तो है न दोनों के एंसेस्टर पूरवज सेम नहीं है उनके मम्मी पापा सेम नहीं है अलग-अलग है और इसलिए indicate convergent evaluation इसलिए इनका जो evaluation होता है वो बिल्कुल क्या है अलग है वो अलग बात है लेकिन similarity तो है तो इस तरह के negative examples दे के class चाट करेंगे तो बच्चे ऐसा ही negative example कुछ और बना के दूसरों को बताएंगे और इस तरह से उनका जो progress है वो खराब हो जाएगा in the context of education socialization means जहां तक सिख्षा का संदर्व है इस संदर्व में समाजी करन का क्या मतलब होता है socialization पे रतन सर ने अच्छी class ली है पर आप लोग नहीं देखते हैं है ना patience नहीं है आप लोग में देखे बहुत संदर class है देखे ले सारी थेवरी रतन सर ने जितनी वीडियो बनाई है ना कमाल की वीडियो है मैं कह रहा हो personally देखे तो बताएंगे क्या होगा एंसर होगा adapting and adjusting to the social environment जो समाजीक परिवेश है आपना क्यों उसको adapt करें अपने आपको ढाले वहां रहने के लिए बलकि adjust भी करना सीखें हमना पढ़ने जाते हैं बाहर HS pass हो गए अपना भेज़ दिया पूने, एकलकत्ता, दिल्ली तो वहां तो नया environment है अब वहां अगर socially आप उस environment को accept नहीं करोगा तो क्या होगा आपना रहा धी पाओगे वहाँ पर ठीक है हमारे देश के पढ़ान मंत्री जी ने चीता चोड़ा, आप लोगो तो पता होगा तो चीता तो भाई, अफरिका ना कहां से आया और सिधे इंडिया में आ गिया वहां का जंगल, अहिया का जंगल अब चीता बोलेगा हम काहे रहेगा यहां पर हम तो यह रहेगा, हमको facility चाहिए, हमको टीवी चाहिए हमको washing machine चाहिए तो तो कैसे रहेगा, उसको तो जो मिला है उसी में ज़स्ट करना पड़ेगा Adapt and survive Right to Education Act 2009 has its main objective to ensure each child in India 6-14 साल receives a quality education यह ensure करता है कि 6-14 साल के बच्चों को fundamental education मिले The term quality education का क्या मतलब है Education अगर qualitative हो तो इसका मतलब है Quality की बात की है Quality का मतलब यह नहीं है कि आपने इस तरह से बोर्ड लगा दिया Teaching learning material हाइफाई खरिद लिया Projector लगा दिया तो पढ़ाई बहतर नहीं हो जाता है आपने technology integrate किया है पर सिख्छा के स्तर तो अभी भी नीचे है Quality का मतलब यह समान नहीं होता है ठीक है फिल्म तो आइनोक्स में भी लगती है PBR में लगती है सारी फिल्म में हिट हो जाती है क्या सारी फिल्म में तो ऐसी फ्लॉप होती है कि जमीन के अंदर पाताल में भी खोचके नहीं मिलता है कहा गए है लेकिन बजट कितना था? 400, 455 करोड का, है ना? तो PBR में लगने का मतलब यह नहीं कि quality अच्छी होगी फिल्म की, सीधे पीट जाती है, वहीं कांतारा को देख लिए, 10 करोड की फिल्म, 1500 से उपर करोड कमा लिया, कोई स्टार कास्ट नहीं है, रिसब शेट्टी है, ठीक है, अकेले ही हिला दिया पूरा इंडेस्ट्री को, 10 करोड के फिल्म में सारा जगत हिला के रख दिया है, तो सोचे कि, क्या यही बात होती है, quality कहते हैं इसको, ठीक है, तो answer होगा, quality education का मतलब होता है, establishment of relation between classroom and real environment, अरे आप जिसका अक्छा हैं पढ़ाते हैं, जो पढ़ाते हैं जिसको पढ़ाते हैं, वो क्या इन चीजों को अपने day-to-day, daily life environment से क्या connect कर पाता है, जरूरी है, जेंडर क्या है, जेंडर क्या है, बहुत important है, ठीक है, बताएं इसका answer, जेंडर क्या है, come on answer करें, समाज में एक ऐसा system होता है, जो ये तेह करता है, ये लड़का है, ये लड़की है, ये लड़की का behave है, ये लड़की का behave है, उन्हें भी वैसे ही चलना पड़ता है, ये क्या है, ये एक social construct है, ठीक है, ये characteristics है, women, men, girls या boys का, that are socially समाज में जैसे तैयार किया गया है, वो होता है gender, gender माने male female नहीं, आप पेड़ागों की पड़ रहे हैं, English का meaning नहीं पड़ रहे हैं, by the word individual, wordsworth has referred to, wordsworth के हिसाब से, individual कौन होता है, human body, human mind, human behavior, both mental and physical behavior, अब देखिए individual, ऐसे नहीं पुछा, what is individual, wordsworth के हिसाब से, individual कौन है, बताईए, करें, सही जवाब होगा इसका, बोथ mental process and physical behavior, आपका दिमागी, प्रक्रिया, और आपका बहवार, wordsworth कहते हैं, कि हम बोथ behavior और consciousness, mental process, where the subject matter of psychology है, तो ये था आपका, आज का session, जहां हमने, जहां हमने क्या पढ़ा, जहां हमने WB Tate previous year paper, 2014 में आए हुए, exact जो child pedagogy के सवाल है, उसका हमने पहला session किया, life किया, previous year के paper हमने solve किया, मुझे, मैं ये मान के चलता हूँ, कि मैंने, पूरे justification के साथ, कोशिश की, महनद थी कि, आपको हर एक सवाल का जवाब अच्छा मिले, ये सिर्थ 30 question solve करना हमारा purpose नहीं, ये तो आचुके हैं, पर solve किये भी होंगे, पर ये 30 सवाल, 100 सवालों के बराबर हो जाए, ये मैंने कोशिश की, यहां करने की कहां तक सफल हुआ, ये तो आप मुझे बताएं, ठीक है, और क्या करने के जरूर थे ये भी बताएं, बहुत लोग WhatsApp से जुढना चाहते हैं, चाहते हैं, इसका नाम है ये वाला, ये hyphen है, क, A, W, T, D22, बेट, बिश में hyphen है, तेलेगराम चेल का नाम है, W, T and C, T, Kabile Academy, ये टाइप करें के मिल जाएगा, कावील एकाड मी है चैनल का नाम आप लोग जरूर लाइक कर दे ठीक है और सबस्क्राइब कर ले शेयर करें आपकी मोरल रेस्पोंसिबिटी है कि अच्छी चीजे सब तरह फैलनी चाहिए बुरी चीजे को फैलने से रोग दे ठीक है तो आज का ये सेशन यहीं तक तीन सेशन होंगे तीन वीडियोज होंगे चाहिए पेड़ागोगी हो गया इसके पास हम लोग करने जाएंगे दो हज़ा चौदा के प्रिटेस वेपर के EBS and EBS पेड़ागोगी आपसे दरूर मुलागाप होगी बने रहे इस चैल के साथ और रखे अपना पूरा ख्याल थैंक्यू